नमस्कार, जय भवानी दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel Ambition Classes 2019 में। तो दोस्तों, जैसा कि हम अलग-अलग क्लास पे डिस्कस कर रहे हैं अलग-अलग टॉपिक को लेकर, तो आज भी हम एक नया टॉपिक लेके आए हैं। ये आज का टॉपिक रहने वाला है दोस्तों क्लास टेन से। जी हाँ दोस्तों, क्लास टेन से रहने वाला है प्रिपरेशन का। और प्रिपरेशन में अगर बात करें तो किसकी बात करेंगे आज हम, सोडियम हाइड्रोक्साइड की। आज हम सोडियम हाइड्रोक्साइड की बात करने वाले हैं, कैसे इसको प्रिपेयर करते हैं, क्या इसका यूजेस होते हैं, क्या होता है प्रोसेस, कैसे कैसे बनाते हैं इसको। ओके, तो दोस्तों बिना टाइम गवाए, बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज का हम ये टॉपिक्स। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है। अगर कॉमनली में इसको बात कहा जाए तो कॉमन में इसको क्या कहा जाता है, कॉमन में इसको कहते हैं कास्टिक सोडा। सोडियम हाइड्रोक्साइड को कॉमन नेम क्या होता है, कास्टिक सोडा। और केमिकल नेम की बात करते हैं तो केमिकल नेम इसका होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, और केमिकल फॉर्मूला जो होता है वो होता है N A O H. Okay दोस्तों, तो, तो हम बात करेंगे कि सबसे पहले बात करेंगे इसके कॉमन नेम। कॉमन नेम क्या होता है दोस्तों इसका, caustic soda, C A U S T I C, caustic soda होता है। अगर फॉर्मूले की बात करते हैं, फॉर्मूला की बात करते हैं इसका, तो फॉर्मूला होता है इसका N A O H, sodium hydroxide. मैंने पहले भी कहा था N A means sodium, O H means hydroxide, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड इसका क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया। ओके, अब दोस्तों बत-, आती है बात इसके बनाने की। अब हम कैसे बनाएंगे इसको, तो this one also prepared from the sodium chloride. तो ये भी किससे बनाया जाता है, सोडियम क्लोराइड से बनाया जाता है। ओके, तो बनाएंगे कैसे, तो सबसे पहले हमें क्या लेना होगा, सोडियम क्लोराइड लेना होगा, इसका एक्वस सॉल्यूशन। ओके दोस्तों, क्या लेंगे हम, इसका एक्वस सॉल्यूशन लेंगे। तो when we pass electricity through the aqueous solution of sodium chloride, जब हम किसी एक्वस सोडियम क्लोराइड के एक्वस सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो क्या हो जाता है, when we pass electricity through the sol-, aqueous solution of sodium chloride then it decompose. क्या हो जाएगा, ये डिकम्पोज हो जाएगा। वो डिकम्पोज होके क्या बनाएगा, then it decompose to form sodium hydroxide, hydrogen and chlorine. तो दोस्तों बात क्या होगी, डिकम्पोज होके सोडियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा, हाइड्रोजन बना लेगा और क्लोरीन बना लेगा इसमें। ओके, हाइड्रोजन और क्लोरीन बनाएगा। अगर बैलेंस की बात करते हैं तो टू ये हो जाएगा, टू यहाँ पर आ जाएगा, टू यहाँ पर आ जाएगा। देखते हैं बैलेंस हुआ कि नहीं। Na का टू हो गया, Na to हो गया। ओके, Cl का टू हो गया, Cl का टू हो गया, ओके। नाउ वाटर का H का कितना हो गया, फोर हो गया, टू टू ज़ा फोर, हाइड्रोजन का टू यहाँ है, टू यहाँ फोर हो गया, ऑक्सीजन का टू हो गया तो ऑक्सीजन का टू हो गया, तो सारे हमारी इक्वेशन बैलेंस हो गई। तो क्या होता है कि जब हम सोडियम क्लोराइड के एक्वस सॉल्यूशन में एच टू ओ अगर आ रहा है तो एक्वस सॉल्यूशन है, this one is the what, aqueous solution, A Q, aqueous solution of sodium chloride, sodium chloride, sodium chloride के एक्वस सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी पास की गई तो क्या होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा, हाइड्रोजन बन जाएगी और क्लोरीन बन जाएगी। और इस प्रोसेस को दोस्तों एक और कहा जाता है, इस प्रोसेस का नाम होता है क्लोर एल्कली प्रोसेस। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, क्लोर एल्कली प्रोसेस कहा जाता है। क्लोर एल्कली क्यों? क्योंकि chlor for chlorine and alkali for sodium hydroxide, क्योंकि इस प्रोसेस में क्या बनते हैं, क्लोरीन और सोडियम हाइड्रोक्साइड बनते हैं, इसी वजह से इस प्रोसेस को क्या भी बोलते हैं, क्लोर एल्कली प्रोसेस भी कहते हैं। ओके, अब बात आएगी जब हम इलेक्ट्रिसिटी पास कर रहे हैं तो इसमें क्या होगा, जब इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, when we pass electricity through any solution then we have to take two electron, sorry two electrode, हमें दो इलेक्ट्रॉन लेनी पड़ती हैं। माना ये कोई क्या है, दो इलेक्ट्रॉन ले ली और इसमें क्या किया, ये एक्वस सॉल्यूशन था NaCl का एक्वस सॉल्यूशन, तो क्या हुआ, ये तो हो गई हमारी एनोड और ये हो गई कैथोड। कैथोड में कहे तो इस पर निगेटिव इलेक्ट्रोड है, ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है। तो जैसे ही ये सोडियम ये बनेगी, हाइड्रोजन बनेगी, क्लोरीन बनेगी और सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगी, तो ये कहाँ पर ऑब्टेंड होंगी, तो हमने कहा गया हाइड्रोजन कहाँ पर ऑब्टेंड होती है, तो यहाँ पर ये होगी इस जगह, इस वाली पर, वो कैथोड पर क्या होने वाली है, यहाँ पर हमको कलेक्ट होगी हाइड्रोजन, एनोड पर होगी हमें क्लोरीन, और जो सोडियम हाइड्रोक्साइड होगा वो हमारा कहाँ पर होगा, ये हमारा यहाँ पर क्या एनोड के पास में, यहाँ पर हमारा ये सॉल्यूशन बनेगा। This one is the NaOH, okay, near, sorry near the cathode, cathode के पास भी बनता है, सॉरी ये, ये कहाँ पर पास बनेगा, ये कैथोड के पास में बनता है, यहाँ पर बन जाएगा कैथोड के पास में। ओके, तो बात करेंगे कि जब हम सोडियम क्लोराइड के एक्वस सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है, हाइड्रोजन बनता है और क्लोरीन बनता है। और ये कलेक्ट कहाँ पर होती है, हाइड्रोजन कलेक्ट होती है कैथोड पर, क्लोरीन कलेक्ट होती है एनोड पर और सोडियम हाइड्रोक्साइड कैथोड के पास में कलेक्ट होता है। ओके, आई थिंक दोस्तों ये समझ में आया होगा। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर दोस्तों इससे रिलेटेड आपको नोट्स चाहिए तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे। चाहो तो आप हमारा व्हाट्सअप चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं।
तो दोस्तों बात करेंगे अब आगे इसके प्रोसेस की कि क्या इसके यूजेस क्या-क्या होते हैं, किसके सोडियम हाइड्रोक्साइड के यूज़ क्या होते हैं, कहाँ कहाँ हम इसको यूज़ कर सकते हैं, क्या इसका यूज़ है। सबसे पहले दोस्तों अगर यूज़ की बात करेंगे, सबसे पहले अगर हम यूज़ की बात करते हैं तो क्या होता है, जहाँ इसका यूज़ क्या रॉ मटेरियल की तरह यूज़ किया जाता है। किसकी तरह यूज़ किया जाता है? रॉ मटेरियल की तरह। ओके दोस्तों, हाँ, तो सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट रॉ मटेरियल की तरह इसका यूज़ होता है। रॉ मटेरियल की तरह it is used as a raw material, as a raw material for paper, plastic, comma ETC. Paper, plastic वगैरह इससे बनाए जाते हैं। ओके, क्लियर हुआ। तो सबसे पहले इसका यूज़ क्या होगा, रॉ मटेरियल की तरह यूज़ होता है, पेपर और प्लास्टिक इसका बनाए जाते हैं। Second, it is used for degreasing, degreasing the metals. अगर मेटल्स होते हैं, मेटल्स के ऊपर ग्रीस लगा होता है तो उसको क्या किया जाता है, इससे सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज़ करके उस ग्रीस को रिमूव किया जाता है। तो इसका ये यूज़ हो गया। थर्ड यूज़ क्या आता है, it is used, it is used in the manufacture of, manufacture of dyes. Dyes बनाने में इसका यूज़ होता है, सोप बनाने में इसका यूज़ होता है, डिटर्जेंट्स बनाने में इसका यूज़ होता है, डाइज बनाने में इसका यूज़ होता है, कोमा ईटीसी। ये सारी चीज़ें क्या होती है, काफ़ी सारी चीज़ें इसके बनाई जाती हैं। तो क्या होता है, रॉ मटेरियल की तरह पेपर बनाने में यूज़ होता है, मेटल को डीग्रीज करने में इसका यूज़ होता है, और पेपर, डाई, सोप, डिटर्जेंट ये सब बनाने में भी इसका यूज़ किया जाता है। ओके दोस्तों, आई होप कि समझ में आया होगा। चाहो तो आप दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आज की क्लास हमारी दोस्तों इतनी ही थी, सिर्फ एक ही टॉपिक लेके आए थे सोडियम हाइड्रोक्साइड का। आगे क्लास में एक नए प्रिपरेशन के साथ मिलेंगे आपसे। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा। दोस्तों समझ में आ रहा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। वो लगता है कि कोई पॉइंट इसमें क्लियर नहीं है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। हम पूरी तरफ से, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट किया जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ, एक नई प्रिपरेशन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।